शहर का समय था करीब दो बजे और उसके बाद चार बज कर पांच मिनट पर हुए दो जबरदस्त धामाकों से सारा मुंबई शहर कांप उठा अचानक आग ही आग धुआ ही धुआ नज़र आने लगा देखते देखते जहास पर लदिव इस खोटक फूटने लगे भायानक आवाजों के साथ आग की लप्ते उठने लगी ऐसे में भैंकर आग का मुकाबला करते हुए अग्मी शमन सेवा के 66 बहदूर जवानों को अपने प्राणों का बलिदान देना पड़ा इस हादसे में विक्टोरिया डॉक में काम करने वाले कई करमचारी और आसपास के अनेक नागरिक भी अपनी जान खूँड़ा अग्मी शमन सेवा के जवानों के सन 1944 के बलिदान की सुरिती में सन 1968 में भारत सरकार ने पूरे देश में 14 अपरेल को अग्मी शमन सेवा दिन खूशित किया और फिर दो साल बाज से हर वर्ष 14 अपरेल से 20 अपरेल तक देश भर में अग्मी शमन सेवा सप्ता की शुरुगात हुई भारत के सभी राज्यों की राजधानियों में और केमर शासित प्रदेशों के मुख्यालेयों में अग्मी शमन सेवा सप्ता के गवरान देश के नागरिकों और विद्धार्थियों को अग्मी सुरक्षा से जुड़ी सभी बातों की जानकारी दी जाती है और उन्हें अगनी पति बंधक उपायों के बारे में जागरुक भी किया जाता है सप्ताह के अंतिन दिन भी सप्रैल को सभी राज्यों की राजधानियों और केंदर शासित प्रदेशों के मुख्यालेों में अगनी शमन सिवा सप्ताह का समापन गूता है जिसमें अगनी शमन सेवा के जवानों की परेड होती है परेड के आखरी दौर में शहीद जवानों को शद्धाजरी देते हुए बीटिंग रिफ्रीट कारिकरम होता है और सब्ताह के पहले दिन से लहरा रहे अगनी शमन सेवा के भज को पूरे सम्मान के साथ नीचे उतारा जाता है अगनी शमन सेवाओं में काम कर रहे सभी बहादूर जवानों को और आग से मुकाबला करने की उनकी हिम्मत को प्रणाम करते हुए भारत सरकार एक डाग टिकट का विमोचन करने जा रही है देश की अगनी शमन सेवाओं के बहादूर जवानों को प्रणाम जै हिंद